हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज का हमारा विषय है widal test के बारे में। widal test को कैसे पढ़ेंगे, widal test को कैसे समझेंगे, widal test को कैसे रीड करेंगे, हम कब widal test को पॉजिटिव माने, कब widal test में दवाइयों को चालू करें, कब दवाइयों को बंद कर दें, कैसे समझें कि widal test हमारा पॉजिटिव है, कितना इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन कहीं ज़्यादा तो नहीं है, इन्फेक्शन कहीं कम तो नहीं है, इसे कैसे समझेंगे। तो इस वीडियो को पूरा समझने के लिए, widal test को अच्छे से समझने के लिए इस वीडियो को एक एक पार्ट, एक एक सेकंड बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर इस वीडियो को आप समझना चाहते हैं, widal test को स्पेशली समझना चाहते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना न भूलिएगा। तो widal test को समझ लेते हैं। widal test यहाँ पर हम कम कराते हैं जब हमारे शरीर में टाइफॉइड के सिम्टम्स हो। टाइफॉइड यानी कि मोती जरा के सिम्टम्स हो। मोती जरा आम भाषा में कहा जाता है और टाइफॉइड होता है जो एक अंग्रेजी वर्ड है। तो टाइफॉइड जब हमें होता है उसके सिम्टम्स होते हैं। अब टाइफॉइड के सिम्टम्स क्या हैं? जैसे कि सिर में दर्द होना, हल्के फुल्के हाथ पैरों में दर्द बना रहना, कभी कभार मरीज़ को दस्त लग जाना, इस तरह के सिम्टम्स होते हैं। पीठ में दर्द हो जाना, इस तरह के सिम्टम्स होते हैं। आलस रहना, ठीक है, मरीज़ में एनर्जी कम होना, इस तरह के सिम्टम्स जब आते हैं तो हम widal test करवाते हैं। और टाइफॉइड में छोटे छोटे लाल लाल दाने भी हमारे चेस्ट पर कभी कभार आ जाते हैं। तो ये विडाल जब टेस्ट हम कराते हैं तो यहाँ पर हमें ये पैरामीटर्स देखने को मिलते हैं, पॉजिटिव है, निगेटिव है, साल्मोनेला टाइफी ओ है, टाइफी एच है, टाइफी ए एच है, बी एच है। तो ये क्या है, कैसे समझें इन्हें? तो यहाँ पर समझने के लिए देखिए कुछ चीज़ें मैं आप सभी को कॉमन बताऊंगा। जैसे साल्मोनेला टाइफी है, एक प्रकार का इन्फेक्शन होता है, एक प्रकार का कीड़ा होता है। जब ये कीड़ा हमारे शरीर में अंदर घुस जाता है तो ये हमारे शरीर में इन्फेक्शन पैदा करता है और इसके खिलाफ हमारे शरीर में एंटीबॉडीज़ बनने लगती हैं, ठीक है। तो जो एंटीबॉडीज़ होती हैं वो पॉजिटिव आने लगती हैं। अब ये जो कीड़ा होता है salmonella typhi O H A H B A, जो कीड़ा होता है ये हमारे शरीर में जाता कैसे है? जब भी हम खाना खाते हैं जो कि अनहाइजीन खाना होता है, अनहाइजीन का मतलब होता है कि साफ सुथरा खाना नहीं खाना। जब हम साफ सुथरा खाना नहीं खाएंगे तो हमारे अंदर ये साल्मोनेला टाइफी का कीड़ा जाना बहुत कॉमन हो जाता है, बहुत आसान तरीके से चला जाता है। जैसे कि गंदा पानी पीना, गंदा खाना खाना, खुला हुआ खाना खाना, मक्खियाँ बैठ रही हैं उस पर और अन्य प्रकार के कीड़े उस पर आके बैठ रहे हैं, उसी खाने को हम खा रहे हैं, खाना ढका हुआ नहीं है, बिना ढका हुआ खाना खाना। चूहों चूहे की एक बीमारी होती है, चूहों का अगर हम जिस पे चूहे घूम जाएं या जिस पे चूहा पेशाब कर जाए या चूहा झूठा कर जाए, तो उस पर भी कई बार कई तरह के इन्फेक्शन हो जाते हैं। हालांकि चूहे से टाइफाइड नहीं होता, लेकिन अन्य प्रकार के इन्फेक्शन हो जाते हैं। इसलिए हमेशा ध्यान रखें, कोई भी चीज़ अगर आप खाते हैं, किसी भी प्रकार की चीज़ खाते हैं, उसे अच्छे तरीके से साफ़ करें, चूहों के कांटेक्ट में न रखें, मक्खियों के कांटेक्ट में न रखें, या फिर किसी भी प्रकार के जानवर एनिमल्स के कांटेक्ट में न रखें, उसे बचा के रखें जिसे हम सर्व कर सकें आसानी से। तो साल्मोनेला टाइफी जो कीड़ा होता है, जो एक कीड़ा क्या होता है, शरीर में अंदर चला गया, जब अंदर चला जाएगा तो यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव देखिए वन इस टू ट्वेंटी है, वन इस टू फोर्टी है, वन इस टू एटी है, one is to one hundred sixty है, one is to three hundred and twenty है। तो यहाँ पर कब हम इसे पॉजिटिव माने? देखिए अगर हमें मेडिसिन किसी की चालू चालू करनी हो तो वन इस टू फोर्टी पे हम इसकी पेशेंट की दवाइयाँ चालू कर देते हैं। लेकिन इसे पॉजिटिव कब माने? जब किसी पेशेंट को यहाँ तक पॉजिटिव आता है, वन इस टू एट्टी तक अगर पॉजिटिव आता है तब इसे हम पॉजिटिव मानेंगे। एक बात आप याद रखें, अगर इससे यहाँ पर है तो ये पॉजिटिव नहीं है, लेकिन इन्फेक्शन थोड़ा बहुत मरीज को है, ठीक है। तो साल्मोनेला टाइफी ओ है और टाइफी एच है, तो ये टाइफाइड पेशेंट को मतलब कि इन्फेक्शन है थोड़ा सा, तो इसमें दवाइयाँ तो फिर भी देनी पड़ेंगी। अगर ये टोटल नेगेटिव आता है तो पेशेंट को किसी प्रकार की दवाई देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो यहाँ पर पेशेंट को दवाई देनी पड़ेगी। और अगर वन इस टू एट्टी तक है तब पेशेंट को अच्छी दवाइयाँ और ज़्यादा दवाई देने की जरूरत पड़ेगी। और अगर किसी पेशेंट को one is to one hundred and sixty है या one is to three hundred and twenty है तो यहाँ पर इस पेशेंट को बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन है। ऐसी कंडीशन में साल्मोनेला टाइफी ए एच और बी एच होता है वो भी पॉजिटिव आ जाता है, तो पेशेंट को एडमिट भी करना पड़ सकता है। और उसे जो बोतल होता है, जो आप आमतौर पर आप समझते हैं फ्लूइड के साथ में एंटीबायोटिक्स इंजेक्शन लगाने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन इससे कम है, वन इस टू एट्टी से कम है तो पेशेंट को मेडिसिन ओरली यानी कि टैबलेट से ही काम चल जाता है। लेकिन वन इस टू एट्टी से ऊपर आता है तो यहाँ पर पेशेंट को एंटीबायोटिक्स के इंजेक्शन दिए जाते हैं, जैसे कि मोनोसेफ है, सेफ्ट्रियाक्सोन टाइप के इंजेक्शन दिए जाते हैं, ठीक है। तो पॉजिटिव हमें कब मानना है? जब वन इस टू एट्टी से ऊपर आता है, या यहाँ पर भी अगर ये पॉजिटिव आता है वन इस टू एट्टी पर, तब भी इसे हम पॉजिटिव मानेंगे, राइट। तो आज की वीडियो में widal test के बारे में हमने सम, समझा है, widal test को कैसे पॉजिटिव मानते हैं, कब पॉजिटिव मानते हैं, इसमें कौन सी कौन सी दवाई चलती हैं, हाईली एंटीबायोटिक जैसे सेफ्ट्रियाक्सोन वगैरह है, और कई बार पेशेंट को अगर आराम ना मिले तो ऑफ्लॉक्सासिन वगैरह है, सेफेक्सिम टाइप की दवाइयाँ, इस तरह की दवाइयाँ दी जाती हैं। और अब किसी पेशेंट को कई बार होता है ये दस्त लगा देता है, कई पेशेंट को ये क्या होता है कॉन्स्टिपेशन कर देता है, कई पेशेंट को सर में दर्द होता है, बुखार आ जाता है, इस तरह का जो फीवर होता है, जो टाइफॉइड में जो फीवर होता है वो स्टेप लैडर फीवर होता है। स्टेप लैडर जैसे कि सीढ़ियां जो होती हैं उस हिसाब से आपका टेम्परेचर होता है, बढ़ता है कम होता है, राइट। तो यहाँ पर widal test के बारे में सभी जानकारी हमने समझ ली है। और टाइफॉइड को ट्रीट करने के लिए आप मैंने आप सभी को क्या बताया, एंटीबायोटिक्स चलते हैं और सावधानी हमें बरतना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम कुछ सावधानियाँ बरतते हैं, जैसे कि खुला हुआ भोजन नहीं खाना, खुले में सामान कुछ खाने की चीज़ नहीं रखना, चूहों से खाना बचाना, मक्खियों से खाना बचाना, ठीक है, बिल्ली से खाना बचाना। तो इनके अंदर क्या होता है, इनके लार के अंदर अलग अलग प्रकार के केमिकल्स होते हैं। जैसे डॉग, कुत्ता होता है तो कुत्ता जो होता है उसके लार के अंदर क्या होता है, रेबीज़ एक प्रकार का वायरस होता है। जब रेबीज़ किसी व्यक्ति को हो जाए तो क्या हम एंटी रेबीज़ इंजेक्शन लगवाते हैं, ठीक है। तो रेबीज़ के इंजेक्शन पहले चौदह लगते थे, उससे पहले और ज़्यादा लगते थे। तो कई बार क्या होता है कि इंजेक्शन अगर नहीं लगवाएंगे तो काफ़ी लंबे समय तक उसके अंदर इन्फेक्शन पलता रहता है और जब वो एक्टिव फॉर्म में होता है तो पेशेंट पागल हो जाता है, उसके अंदर जो डॉग्स होते हैं उसके सिम्टम्स आने लगते हैं। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें हमें ध्यान रखनी होगी, कोई सी भी बीमारी हो उसका बचाव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो widal test one two eighty तक अगर पॉजिटिव आता है तो इसे हम पॉजिटिव मानेंगे। अगर यहाँ से इधर की तरफ है जैसे वन टू फोर्टी है तो ये पॉजिटिव अभी नहीं है, लेकिन इसमें मेडिसिन चलानी पड़ेगी क्योंकि इन्फेक्शन थोड़ा सा डिटेक्ट हो रहा है, राइट। एंटीबॉडीज़ बनती है। एंटीबॉडीज़ क्या होता है? अब एंटीबॉडीज़ होता है यानी कि जब भी हमारे शरीर में कोई इन्फेक्शन जाएगा तो उसके अगेंस्ट उसे ख़त्म करने के लिए आ, कुछ सेल्स प्रोड्यूस हो जाती हैं। तो एंटीबॉडीज़ उसी प्रकार का एक सेल्स होता है जिसे हम डिटेक्ट करके पता लगा सकते हैं कि हमारे शरीर में इन्फेक्शन पॉजिटिव है, यानी कि इन्फेक्शन है या नहीं है। तो साल्मोनेला टाइफी यानी कि टाइफॉइड है और ये पैराटाइफॉइड साल पैराटाइफी साल्मोनेला पैराटाइफी है, साल्मोनेला पैराटाइफी बी एच है और salmonella typhi O, salmonella typhi H है, राइट। तो widal test कराया जाता है टाइफॉइड के लिए, आम भाषा में अगर हम समझे हिंदी में तो मोतीझरा के लिए। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आ, मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीखेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। कुछ पूछना चाहे तो कमेंट करें। अगर आप हमारी एलोपैथिक मेडिसिन से रिलेटेड कुछ जानकारी, कुछ आर्टिकल्स पढ़ना चाहते हैं, जैसे कि एलोपैथिक मेडिसिन किस काम आती है, या फिर मेफ्टाल स्पास है, पैरासीटामोल है, आइबुप्रोफेन वगैरह है, मरोड़ की दवाइयाँ हैं, दस्त की दवाइयाँ हैं, खांसी की दवाइयाँ हैं, एंटीबायोटिक्स है, एंटी एलर्जिक है, एंटी हिस्टामिनिक है, काफ़ी तरह तरह की दवाइयाँ आती हैं जिन्हें अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करें और वहां पर आप जाकर के हमारे आर्टिकल्स पर जा सकते हैं और आप अपने अच्छे तरीके से हेल्थ रिलेटेड और मेडिसिन से रिलेटेड आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं। डोजेस वगैरह क्या है, कैसे देते हैं, क्या सावधानी रखनी चाहिए, कब देनी चाहिए, कब नहीं देनी चाहिए, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहां पर मिलेगी। मैं फिर मिलता हूं इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, take care, thanks for watching, have a nice day.